इधर Rajasthan की राजधानी जयपुर में पिछले दिनों सुभाष चौक के एक स्कूल में स्वामी balmukundacharya के जाने के बाद हिजाब का मामला गर्मा उठा, जिसके बाद प्रदेश बीजेपी भी balmukundacharya के समर्थन में आ गई है और शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने भी ऐलान कर दिया है कि तमाम स्कूलों में हिजाब को Ban कर दिया गया है और जो इस नियम को नहीं मानेगा वो स्कूल छोड़ सकता है। आपको बता दें कि यह मामला अभी ठंडा भी नहीं हुआ था कि गुजरात से एक लड़की Tanzim Merani Rajasthan की राजधानी जयपुर के मानसरोवर इलाके में अनशन पर बैठ गई। Navtej TV से बात करते हुए तंजीम ने बताया कि वो हिजाब के खिलाफ नहीं है, लेकिन शैक्षणिक संस्थानों से इसे दूर रखा जाए।
कर्नाटक के बाद अब Rajasthan में हिजाब का जो मामला है वो तूल पकड़ता जा रहा है। आपको बता दें कि हवा महल विधायक स्वामी balmukundacharya की एक मुहिम के बाद से कहीं ना कहीं Rajasthan की राजधानी जयपुर के एक स्कूल से ये हिजाब का जो ये मामला उठा, अब वो तूल इसलिए भी पकड़ रहा है क्योंकि न सिर्फ Rajasthan से बल्कि गुजरात से भी इसकी आवाज़ Rajasthan में उठाई जाने लगी है। जी हाँ, हमारे साथ इस समय मौजूद हैं Tiranga Girl के नाम से मशहूर Tanzim Merani, जिन्होंने महज 12 साल की उम्र में लाल चौक कश्मीर में जाके तिरंगा फहराया था। उसी से ये काफ़ी फेमस भी और कई मर्तबा ये कई सामाजिक मुद्दे उठाती रही हैं। अभी इन्होंने, क्योंकि खुद एक ये उस समुदाय से आती हैं जहां पर हिजाब पहना जाता है, लेकिन ये उसका विरोध कर रही हैं। 5 दिन लगभग इनको अनशन के हो गए हैं। यहाँ पर Rajasthan में जयपुर में सीएम भजनलाल के विधानसभा क्षेत्र में बैठी हैं। जानेंगे इन्हीं से। तंजीम, क्या आपका पूरा मामला है, एक बार आप बताइए।
मेरी गवर्नमेंट से तीन मांगे हैं। पहली कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के अंदर हिजाब Ban होना चाहिए, सेकंड यूसीसी लागू होना चाहिए और सीएए जल्द से जल्द लागू होना चाहिए।
लेकिन तंजीम, आप जिस समुदाय से आते हैं वो समुदाय तो आपकी इन तीनों ही मांगों के खिलाफ प्रदर्शन करता है।
जी बिल्कुल अ, करता है, लेकिन ये देश हित के मामले है और ये बीजेपी के मैनिफेस्टो में भी है और सेकंड थिंग कॉन्स्टिट्यूशनल है, तो ये जल्द से जल्द देश में आना चाहिए।
आपको इस, इस चीज़ की मांग उठाने की आपको प्रेरणा कह सकते हैं या कह सकते हैं आपके मन में विचार क्यों आया?
अ, मैं जब साढ़े बारह साल की थी तब लाल चौक फ्लैग होइस्ट किया था और तभी से सोशल एक्टिविटीज़ मेरी चालू ही है। और इसके पहले हिजाब Ban हो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के अंदर, उसको लेके सुप्रीम कोर्ट में मेरी पीआईएल भी पेंडिंग है। और इंस्पिरेशंस तो अ, मेरे मेन जो हीरो है वो भगत सिंह है और सुभाष चंद्र बोस है। और अगर मैं ग्राउंड लेवल पे घर से बात करूँ तो पापा है।
आपको लगता नहीं है आप जो ये मांगे उठा रही हैं और जो आप अपना हीरो भगत सिंह और इन सब लोगों को बता रही हैं, तो डर नहीं लगता आपको? क्योंकि आपका जो पूरा समुदाय है वो कहीं ना कहीं आपके खिलाफ तो ज़रूर होगा।
बिल्कुल विरोध करते हैं लोग, फतवे जारी होते हैं, धमकी देते हैं, इनफैक्ट कल ही धमकी मिली है। एंड विरोध करने वाले विरोध करेंगे क्योंकि उनकी आइडियोलॉजी और मेरी आइडियोलॉजी में बहुत फ़र्क है। मैं खुद मुस्लिम हूँ लेकिन मैं खुद को सनातनी मुस्लिम मानती हूँ और मैं नेशनलिस्ट वे में अप्रोच है जो मेरा, उसको लेकर मैं आगे बढ़ती रहूँगी।
ये हमारे साथ तंजीम है, इनके पिताजी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। अमीर मुरानी साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। अ, अमीर जी, आपकी बिटिया ने जो मुहिम जो चलाई है, तो बेसिक सबसे पहला सवाल यही होता है कि आपका पूरा समुदाय, कहीं ना कहीं हम ये नहीं कह सकते पूरा समुदाय, आप जैसे लोग भी मौजूद हैं, वो जो मांगे आप उठा रहे हैं वो तो इसका विरोध करता है।
विरोध करते भी हैं और साथ आने की कोशिश भी भी है और ऐसा भी है कि हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन डर के मारे नहीं बोल रहे हैं।
ये तो हमारे साथ अमीर मुरानी जी, इनका साफ तौर पर ये कहना है कि इनकी बेटी की जो मुहिम जो है उसमें ये अपनी बेटी के साथ हैं, आखिरी दम तक साथ हैं और करीब पाँच दिन इनको धरने पर बैठे हुए हो चुका है और तीन जो इनकी मांगे हैं वही मांगे कहीं ना कहीं भाजपा के मैनिफेस्टो में भी शामिल है, जो कि हमें तंजीम से पता पड़ा है। और अब जाहिर सी बात है, तंजीम जो कि Rajasthan के राजधानी जयपुर के एक स्कूल से जो मुद्दा उठा था, उस मुद्दे को सुनने के बाद वो यहाँ पर धरने प्रदर्शन पर बैठी और इसकी यही आशा भी है, आकांक्षा भी है कि प्रदेश के मुखिया इसकी बात को सुने, स्वामी balmukundacharya जिन्होंने ये मुद्दा Rajasthan में उठाया वो उसकी बात को सुने, यहाँ पर आए और इस बात को सरकार के अमले तक पहुँचाएं ताकि इस बच्ची का जो ये धरना है, ये अनशन है, ये समाप्त हो सके। और हालांकि इन्होंने Rajasthan सरकार की तारीफ़ ज़रूर करी है कि इसको जो धमकी मिली थी उसके बाद सरकार ने इनको सुरक्षा मुहैया ज़रूर कराई है, लेकिन मात्र बीस साल की लड़की जो मुहिम लेकर चल रही है, पाँच दिन से अनशन पर है, सरकार को ज़रूर इसकी ओर भी ध्यान देना चाहिए। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, Navtej TV, Jaipur.